नसा तसकरों पर प्रदेश सरकार ने बुल्डोजर की कारवाई सुरू कर दी है जिसके तैत रादोर के छोड़ा बांस में परसासंद वारा चीन हीत किये गे दो नसा तसकरों के घरों पर बुल्डोजर चलाया गया हाला कि नसा तसकर के पांच अरोपियों को नोटिस दिये गए थे लेकिन पहले दिन दो पर कारवाई हुई एक मकान तो पूरी तरह से ड़ा दिया गया जबकि अन्य मकानों को पूरी तरह से नहीं ड़ाया जा सका जिसे परसासंद जल्द से जल्द ड़ाने का दावा कर रही ह बुद्वार को जैसे ही पुलिस परसासन की टीम यहां बुल्डोजर लेकर पहुंची तो वहां के लोगों में हड़ कम्प मच गया। पुलिस परसासन की और से चोड़ाबास के पांच ऐसे लोगों को चिन हित किया गया था जिन पर नसा तसकरी के आरोप हैं। सीवं को हरियाना नगरपाली का अधिनियम 1973 की धारा 181 के तहद नोटिस दिये गए थे जिने साथ दिनों तक नगरपाली का की भूमी पर किये अवेद कब्जों को खाली करने का निर्देश दिया गया था लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। देखिए उन लोगों को आइडेंटिफाई करा गया था जिनके खिलाफ हमारे यहां रादोर में नशा तसकरी के और अन्य अंडीपियस एक्ट के मुकदमे दर्स थे। इन लोगों ने जो अवेद प्रॉपटी बनाई हुई थी सरकारी जमन्यों पर कब्जा करकर उन्हें भी आइडेंटिफाई करा गया उसके बाद यह जमीने मुनिस्पल कमेटी रादोर की जमीन पर कब्जा करकर बनाई हुई थी यह सारी प्रॉपटीज एमसी रादोर इन प्रॉपटीज को टमरिश करा गया उसके बेटे जिए अब ही जो टोटल नोटेस जारी करे गए थे पांच लोगों को जारी करे गए थे आज दो लोगों के खिलाफ कारवाई करी गई है एक दोनों ही राजेश नाम के वैक्ती हैं उनके एक राजेश का परिवार है उस अभी जिन लोगों को identify करा गया जो illegal squatters basically जो सरकारी जमीनों पर कबजा करे बैठे हैं और वह अपराद में भी सल्लिप्त हैं अभी ऐसे तीन लोगों को और identify करा गया और उनको notice भी दिये गए हैं जिनके खिलाफ आगे भी निया मनुसार मनिस्पल कमेटी रादोर की मदद से ह बढ़ रही है चोरी वैज़ीना चप्टी के केसों में अधिकत्तर नसे के आदी अरोपी थी पकड़े जाते हैं यही वज़ा है कि पिछले दिनों नसा मुक्ती मुहिम की बैठक में चोटा मास का मामला उठा था जिस पर पुलिस ने यहां पर चोकी भी स्तापित की थी ब् रिपोर्ट नवदेश टाइम